तो दिवाली से एक दिन पहले टीम इंडिया ने इंडिया को दिवाली का तोफा दे दिया है भारत ने आस्टेलिया पर रहतिहासिक जीत दर्ज कर लिया और साथ बंडे मैचों की सीरीज में पहली बार आस्टेलिया को शिकस दिये हलाकि आस्ट्रीलिया के ओल राउंडर जेम्स फॉक्नर ने टीम इंडिया की दिवाली को कुछ देर तक रोकने की जरूर कोशिश की और एक जबर दस शतक लगाया भी लेकिन वो आस्ट्रीलिया को जीत दिला नहीं पाए तीन सो चारासी रणों का पीछा कर रही ऑस्ट्रीलिया की पूरी टीम पचास उबर नहीं खेल पाई भारत की तरफ से आज रोईट शर्बा ने धमाका किया था अपने करियर का सर्व श्रेश प्रदर्शन करते वे उन्होंने दोरा शतक लगाया 209 रन बनाये थे इसकी बतौरत भारत ने 383 रनों का एक पहाड जैसा स्कोर खड़ा किया लेकिन आस्ट्रेलिया ने भी जवाब अच्छा दिया और 326 तक फाइट करते रहे अपने में बहुत खास रही यह सीरीज हमारे मेमान हमारे साथ मौजूद है यश्पाल शर्मार जी राजकुमार शर्मार जी यश्जी क्या आप कहेंगे आप इस जीट पर बहुत बड़ा स्कोर लेकिन जो फाइट बैक ऑस्ट्रेला की तरफ से हुआ है जीत उतनी बड़ी की है अगर आप देखें तो हर मैच में रन बने हैं और उसका पीछा हुआ है भले हार हो भले जीतो तो यह जब कहीं गेंद बाजों के लिए कुछ ना उस पिस से तो मुझे लगता है कि एक तरफा सा हो जाता है आप अगर चौके छखके लगवाने है तो आप सीधा अगरादर इसे गेंद बाजों के साथ मजाग सा कुछ हो रहा है बैदान पर आई ज़रा वो जीत का लामा देख लें यह सीरीज जीता है और यह हमा में मुझे लगता है फील्डर आ रहे हैं नीचे बहुत ही खुब्सूरत कैच और यह आउट कमाल की जीत भारत में अरजित की है इतिहां स्रच दिया है भारत में